असलाम लेकूम आज मैं आपके साथ बहुत यूनिक स्टाइल की बर्यानी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ ये कराची स्पेशल स्टाइल बर्यानी है आप देख सकते हैं ये लुक वाइस भी बहुत ही जबर्दस्त है और इसका टेस्ट इससे भी ज़्यादा जबर्दस्त है इसकी प्रिपेशन बाकी बर्यानी से थोड़ी सी चेंज है तो चलिए आए स्टार्ट करते हैं इसके लिए सबसे पहले मैंने लसनद रख ले लिया है इसको ब्लेंडर में एड़ करेंगे हरी मिर्चे ले ली है आड से नो इसको भी ब्लेंडर में एड़ करेंगे थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे और इसका एक फाइन सा पेस्ट बना लेंगे मैंने एक पैन ले लिया है इसमें आदा कप आइल आड़ किया है टमाटर ले लिये हैं आदा फिलो वो आड़ किये हैं आइल में टमाटर को अच्छे तरीके से कुप करेंगे अब जो हमने पेस्ट बनाया था वो आड़ कर देंगे इन सब चीजों को आईल में अच्छे तरीके से कुप करेंगे इसका बहुत ही जबरदर सा फ्लेवर आएगा अब हम इसमें स्पाइसी जाट कर लेते हैं नमक दो स्पून, लाल मिरच एक टेबल स्पून, हल्दी आदा स्पून जीरा, एक टेबल स्पून, साबुक गरम मसाला, एक टेबल स्पून, बर्यानी मसाला, दो टेबल स्पून, लाल मिरच, एक टेबल स्पून इस सारे स्पाइसी जाट करके इसको अच्छे तरीके से कुप करेंगे अब टुमाटर को गलने के लिए दस मिनिट के लिए हलकी आँच पे रख देंगे हम मैंने चिकन ले लिया है आदा एक किलो मसाला बिल्कुल रेडी है अब इसमें चिकन एट करेंगे और चिकन को अच्छे तरीके से बूनेंगे मैंने आलू ले लिये हैं पांच क्यूब शेप में काट लिये हैं वो भी आट कर देंगे अच्छे तरीके से बून लेंगे अब हम इसमें एक कप पानी आट करेंगे और चिकन और आलू को गलने के लिए रख देंगे पंदरा मिनट के लिए लो फ्लेम पे मैंने राइस ले लिये हैं दो कप इसमें साबुत करम मसाला एडा किया है एक डेबल स्पून नमक एक डेबल स्पून राइस को बॉइल कर लेंगे दही ले लिया 1 कप इसमें यलु पूर कलर आडा आडा स्पून इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे इसका बहुत ही प्यारा कलर आ गया है इसको साइट पे रखते हैं हमारे चावल बॉइल हो गये है चावल रेडी है चावलों को ज्यादा नहीं गलाना चिकन और आलो भी बिल्कुल गल चुके है अब हमने जो दही का मिक्स्चर बनाया था वो इस पे आड़ करेंगे धनिया पुदीना एड़ करेंगे इसमें राइस आड़ करेंगे राइस की अप लेयर लगाएंगे हम इस पे जीरा ले लिया है एक टेबल स्पून उसको रोस्ट कर लिया और उसका पौडर बना लिया है अब उसको एड़ करेंगे और दम पे रख देंगे इस जीरे की बहुत ही जबदस इसमें टेस्ट आएगा बहुत जबदस फुश्बू आएगी अब हम इसको दम पे रख देंगे दस मिनट के लिए दस मिनट के बाद अब इसको मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे अब हम इसको सर्फ करेंगे बर्यानी बिल्कुल रेड़ी है यह बहुत ही जबदस टेस्ट की बर्यानी है इसमें रोस्टिड जीरे का टेस्ट जो है और समेल बहुत जबर्दस आएगी आप इस रेसिपी से बर्यानी ज़रूर रेड़ी कीजिएगा मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए अल्ला हाफिज